एक छोटे से गांव में एक बूढ़े आदमी की एक छोटी सी दुकान थी जिसे उसका होशियार तोता कोको संभालता था। कोको अपनी नकल करने की कला के लिए मशहूर था और दुकान पर हमेशा नजर रखता था। एक दिन एक चोर राजू गांव में आया और दुकान के खजाने पर उसकी नजर पड़ी जब बूढ़ा आदमी ग्राहकों से बात करने में व्यस्त था। राजू ने चोरी करना शुरू कर दिया। डॉट लेकिन राजू को पता नहीं था कि कोको उसे ऊपर से देख रहा था। जैसे ही राजू ने गहना उठाया, कोको जोर से चिल्लाया, चोर, चोर, पकड़ो! राजू घबरा गया, लेकिन उसने चोरी जारी रखी। कोको ने हार नहीं मानी और उड़कर नीचे आया। राजू के हाथों को चोंच मारते हुए लगातार अलार्म बजाने लगा। डॉट कोको की आवाज़ सुनकर गांव वाले तुरंत दुकान की ओर दौड़े और राजू को पकड़ लिया। बूढ़ा आदमी दुकान में लौटा और देखा कि कोको की बहादुरी के कारण उसकी दुकान सुरक्षित है। डॉट राजू को सजा के रूप में बूढ़े आदमी के लिए काम करने का आदेश दिया गया। कोको की नज़र में राजू ने ईमानदारी और मेहनत का महत्व सीखा। तब से कोको गांव का हीरो बन गया और दुकान सबसे सुरक्षित जगह बन गई अपने सतर्क तोते की देखरेख में।